हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Suman Dhaka channel में। तो दोस्तों देखिए, गर्मियों का टाइम आ गया है और गर्मियों का टाइम में जो ठंडा ठंडा कुछ खाने को मिल जाए या पीने को मिल जाए तो बहुत ही बड़ा मज़ा आ जाता है। तो दोस्तों देखिए, गर्मियों को देखते हुए ही आज हम बनाने जा रहे हैं लौकी का लच्छेदार रायता। तो दोस्तों घिया का लच्छेदार जो रायता है वो कैसे बनेगा और उसको हम किन किन सामान की हमें ज़रूरत पड़ेगी और किस तरीके से बनेगा, कितना टाइम लगेगा, वो मैं आज वीडियो में आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। तो दोस्तों देखिए, जो घिया है उसका रायता अलग-अलग तरीके से सब लोग बनाते हैं और सबका तरीका जो होता है वो सबका अपना-अपना तरीका होता है। आज मैं जो आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही इजी तरीका है और फटाफट आपका मन नहीं हो तो भी आप बना के तैयार कर सकते हैं कि चलो दो दस मिनट लगेंगे लो घिया का जो रायता है वो बना ही लेते हैं। और रायता अगर गर्मियों के टाइम में लंच में मिल जाए तो बड़ा ही मज़ा आता है और ब्रेकफास्ट में भी बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए दोस्तों, आज ऐसी ही रेसिपी हम बनाने जा रहे हैं। तो ये मैंने आधा किलो के लगभग घिया ली है, जिसको हम छील लेंगे, दोनों साइड से कट कर लेंगे और उसको हल्का हल्का छील लेंगे ऊपर से। और पील करने के बाद में हम दोनों साइड काटेंगे और काटने के बाद में चलिए मैं बताती हूँ आपको क्या करते हैं। तो देखिए दोस्तों, घिया को हमने पील कर लिया है और दोनों उसके कॉर्नर जो, जो सिरे हैं वो भी काट दिए हैं। अब हमें क्या करना है, जो कद्दूकस करने वाला, जो हमारा वो कद्दू करने वाला होता है उसको लेना है और घिया को हमें लंबे साइड से पकड़ना है और उसके लंबे लंबे लच्छे बना लेने हैं। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरीके के लंबे लच्छे कैसे बनेंगे। तो देखिए, मैंने घिया को जो है लंबी साइड से जो है वो कद्दू किया है, ये देखिए। तो इस तरीके से हमें जो है घिया के लंबे लंबे लच्छे बना के तैयार कर लेने हैं। और दोस्तों ये देखिए, मैं आप देख सकते हैं कि मैंने सारे जो इस घिया है उसको कद्दू कर लिया है और जो लच्छे हैं वो पूरे जैसे हमें ज़रूरत थी वैसे ही बन के तैयार हो गए हैं। अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो पतीले में मैंने एक गिलास पानी लिया है और उसमें डाल दिया नमक और फिर हम घिया को उसके अंदर खुला ही बॉईल कर लेंगे। नमक डालने से एक फ़ायदा होगा कि जो हमारा रायता है उसमें हम ऊपर से जो नमक डालते हैं तो घिया या कुछ भी किसी भी चीज़ का रायता बनाते हैं तो उसमें नमक का टेस्ट नहीं आता है, वो फीका फीका लगता है। इसलिए हमें जब भी हम रायता बनाएं तो जो भी चीज़ का बना रहे हैं, गाजर का बना रहे हैं, घिया का बना रहे हैं या फिर हम कुकुम्बर का बना रहे हैं, तो जो बॉईल करने वाली चीज़ है, नहीं बॉईल करने वाली है उसका सही है, उसमें हमें नमक पहले डाल देना चाहिए। देखिए, मैंने एक स्टेनर से जो घिया है उसको छान लिया है। अब जो घिया का पानी निकला है उससे आप या तो आटा लगा लगा सकते हैं, सब्जी बना सकते हैं, क्योंकि वो उसमें घिया का जो है वो पौष्टिकता जो भी है वो उसमें पानी में भी है। तो अब हम रायता बनाना शुरू करते हैं। घिया हमारी ठंडी हो रही है तो दही ले लेते हैं और दही में हमें क्या करना है, उसको अच्छे से हम फेंट लेंगे। और रायता जो है वो थोड़ा सा पतला ही अच्छा लगता है, गाढ़ा रायता जो है अच्छा नहीं लगता है। तो अगर आपको गाढ़ा पसंद है तो आप पानी मत डालिए, नहीं तो आप थोड़ा सा पानी डाल के दही को थोड़ा पतला कर लीजिए। उसके बाद में टेस्ट के लिए हम उसमें थोड़ा सा पुदीना, धनिया, ये सब चीज़ें जो है अच्छे से धो के बारीक कट करके डाल देंगे। फिर हम भुना हुआ जीरा और थोड़ा सा इसमें काला नमक, जो नॉर्मल नमक है वो, और थोड़ी सी इसमें लाल मिर्च, ये सारी चीज़ें हम इसके अंदर डाल देंगे। और टेस्ट के लिए हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी चिली फ्लेक्स। और डालने के बाद में हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कि हमने इसके अंदर जो धनिया सारी चीज़ें डाली थी उनको हमने बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। थोड़ी सी हम इसके अंदर टेस्ट के लिए काली मिर्च डाल देंगे। काली मिर्च से जो है रायते में जान आ जाती है, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब हमने जो घिया ली थी वो भी ठंडी हो चुकी है, तो उसके जो लच्छे हैं वो भी हम दही के अंदर जो है मिक्स कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको विस्कर की सहायता से। तो देखिए हमारा रायता तो बन के हो गया तैयार। अगर आप बिना छोंक का रायता खाना चाहते हैं तो आप इसको खा सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको छोंक वाला चाहिए तो आप इस तरीके से छोंक लगा दीजिए। एक फ्राई पैन में या किसी में भी आप घी गरम कर लीजिए, उसमें जीरा डाल के और उसका छोंक दे दीजिए। क्योंकि हमारे यहाँ राजस्थान में हम ये जो छोंक है वो जो दही है, उस जो रायता है उसकी जान होता है। ये जीरे वाला छोंक से जो है दही में, रायते में जो है चार चांद लग जाते हैं। इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है, ऐसी स्मोकी खुशबू आती है ना, बड़ा मज़ा आता है इसको खाने में। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों एक बार फिर मिलेंगे एक और ऐसी ही अच्छी सी रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थोड़ा सा पुदीना इसके अंदर पुदीने पत्ते लगा के, और देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है ये रायता। तो चलिए bye bye, thank you so much for watching.